पटना इस्टेशन पर कुली का काम करने वाले वेक्ती रखते हैं दो दो बोडी गार्ड यहां धर्मा नाम के कुली रखते हैं दो बोडी गार्ड कारण जानकर रह जाएंगे हैरान बोडिगाड करते हैं दिन के 400 कमाने वाले धर्मा कुली के आगे पीशे होते हैं दिन के हजारों खर्च आखिर क्या कारण है जो धर्मा कुली को रखनी पड़ी दो बोडिगाड जानिये विस्तार से पूरा मामला दोस्तों कॉंग्रेस सांसाद राहूल गांदी ने गुरुआर को आनंद बिहार आईएस बीटी का दौरा किया जो कुलियों से बात्चित की और फिर उनकी वरदी पहन करके सामान उठाया जैसको लेकर के राहूल गांदी की काफी चर्चा हो रही है जैसके साथ दो-दो हत्य हत्यार लिए पुलिस कर्मी बोडिगार्ड हमेशा रहती है जो पटना इस्टेसन के प्लैटफरम नंबर दस पर आप सामान को ढूने के लिए कुली खोजेंगे और फिर आपको अगर धर्मा नाम का कुली मिल गया तो पिर आपका सामान पूरी तरीके से स्रक्षित रहेगा धर्मा कुली अपने माथे पर आपका सामान लेकर चलेगा तो फिर उसके आगे पीछे हत्यार से लाइस दो दो पुलिस कर्मी बोडिगार्ड रहेंगे धर्मा कुली परते दिन 500 रुपे के करीब कमाता है और दो दो बोडिगार्ड को मेंटेंस कैसे करता है ये जानना जरूरी है 27 अक्तुबर 2013 में पतना के गांधी मैदान में ततकालिन गुजरात के मुखे मंत्रे नर्यदर मोडी के सभा में विसपोर्ट हुआ था लेकिन गांधी मैदान में ये विसपोर्ट होने के कुछ देर पहले 27 अक्तुबर की सबे करीब 9 वज़े से पतना जंग संग के प्लेट गाती दहसतगर्दे से पूछता स्थफोर्ट ही ती की गांदी मैदान में कैसे विसपोर्ट हो गये इस घटना में धर्मा को ली नाए एक की वोर बोड़ीगाड है लेकिन धर्मा का करना है कि हमें सुरक्षा कड़मी तो मिले हुए हैं जा हम सामान लेकर के चलते हैं तो फिर ये लोग आगे पीछे चलते हैं लेकिन मुख्य समस्या है कि मुझे रहने की विवस्ता नहीं है झाल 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 झाल